हलो दोस्तो मैं श्री अपने चैनल सरिडी फूट्स में आफ सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आज मैं आफ सभी लोगों के साथ बहुत ही जादे टेस्टी रेस्पी सेयर करने जा रही हूँ और इसका कुछ इतिहास है, इसकी history है, यह traditional recipe है, इसको बनाने का तरीका सब जगा अलग अलग है, धीरे धीरे इसका trend बढ़ता गया, क्योंकि यह बहुत जादे healthy होती है, तो इसको लोग अपने अपने तरीके से अलग अलग तरीके से बनाना स्टार्ट कर दिये हैं, आज मैं कुछ अलग तरीके से इसको बना रही हूँ, आप लोग भी अपने घर में अपने तरीके से बना सकते हैं, मैं बच्पन में इसको कुछ अलग तरीके से खाती थी, और इसका जो इतिहास है, वो बच्पन में जैसे मैं खाती थी न, वैसे ही है, इसमें डालने के लिए सबसे डाय फ्रूट डालना चाहें डाल सकते हैं आप चाहें तो इसे स्कीब भी कर सकते हैं उसकी बाद जब यह आपका पोस्ट दाना हलका चटकने लगी तो इसको निकाल लेजिए और निकालने के बाद से इसी में आप मुंफली दाना भी भून लिए जो कि मैं पहले से भून के उसके छिलके उतार के रख चुकी हूँ जी हाँ यह विल जो रेस्पी है इसमें मैं मुंफली दाने का प्रयोग कर रही हूँ क्योंकि जो जब मैं इसको खाई थी जहां पर यह बनाई जाती है तो वहां पर मुंफली दाना भी पढ़ा था वो मुझे बहुत ड़र टेस्ट और थोड़ा थोड़ा पाई डाल की इसको बहुत ही जह को बस्पन वालई काहाने सुनाती हो बस्तव मेंगी क्या होता था कि यहां बाटी बनती थी, बाटी जो होती है, उसके बाद देजिए खीया, और कोई भी घीया गरम कर लीजिए तो इसमें इसको आप तल लीजिए, ठीक है, धीरे-धीरे डाल दीजिए, मध्यम आज करिए, कम आज करिए, जादे आज करिए, धीरे-धीरे करके इसको आप तल लीजिए, लेकिन इसको थोड़ा सा करारा तलना है, मतलब इसको कच्चा नहीं उताना है, इस बात का आपको ध ये रेसिपी उसी तरीके से बनाई जाती है जैसे मेरे पापा बनाते थे जब क्या होता था पहले के जमाने में दाल बाटी चूर्मा बनता था ठीक है तो दाल और बाटी यानि कि वो खाली वाली बाटी जिसमें की जो सत्तू होता है वो नहीं भरा जाता था ठीक है तो खाली के रूप में वो उसी बाटी को चूरा बना लेते थे और चूरा बना के उसमें गुड़ और देशी घी डाल देते थे और थोड़ा सा ड्राइफ़ोर्स अगर होता था तो डाल देते थे नहीं ऐसे ही उसी का वो लोग चूरमा बना लेते थे और उसको वो लोग मीठे के रू तो मैंने इसको क्या किया है मैंने इसको तल लिया है पहले मैं तोड़ना का कोशिस की लेकिन वह बहुत गरम था तो मैंने थोड़ा वेट किया उसके बास से अब हम इसे पूरा जितना हमने तला हुआ है सब हमको तोड़ लेना है और तोड़ कि इसको फुली ठंडा करना है क् और आप ठंडा नहीं करेंगे तो आपका मिक्सी जार का जो ब्लेड होता है वो तूड जाएगा बाकि आपके मिक्सी जार के ब्रांट पर डिपेंड करता है क्योंकि मेरा बहुत ही पुराना है तो मैं बहुत केयर करती हूं और मुझे जिस चिस से प्याव जाता है मैं उसको केयर करके रखती हूं चला जाए तो अलग बात है कोई बात ने जो चला गया हो चला गया ठीक हम उसके बाद से इसमें हमें जो हमारा जो मुझे जाना है उसको सबसे पहले हमको पीस के निकाल लेना है उसके बाद से जो हमने ये पूरा का पूरा तोड कर रखा था ये जो हमने सेव दिया था यानि कि जो हमने बाटी टाइप में तला था उसको हम पीस लेंगे इसको हम दो बार में करके पीसेंगे एक बार हमने पीस के निकाल लिया है अब हम दूसरी बार भी जो हमारे साइड में हलकालका दि बनाना है आप सोच लीजिए आजकर लोग हम देखते हैं लोग छलनी से छान देते हैं आप इस सोचिए पहले बाटी को हाँच से मसल की बनाया जाता था तो कितना कैसा होता होगा ऐसा ही होता होगा ना तो जब आप मेंद सही रूप में अगर आप चूर्मा बना रहे हो ना आप यही वाला चूर्मा बनाईए उसके बास से थोड़ा सा आपको कड़ाई में लेना है देसी घी और जो आपने अभी पीस कर लिया है निकाला है चूर्मा उस चूर्मे को आपको इस देसी घी में डाल देना है जैसे हैं कि हमने कहा कि सब ने अपना अलग अलग तरीका एक बार आप लोग इस वाल रेस्पी को ट्राई जरूर करिए को बहुत जादे हेल्दी भी होता है इतना जादे हेल्दी होता है कि अकसर करके इसको जब भी मतलब कि जो गर्वोती महिलाएं होती है उनके प्रेग्नेंसी जब बच्चे को पैदा कर लेती उसके बाद उनको खिला जाता है और बहुत सारे लोग इसको खाते हैं बहुत जादे टेस्टी भी होता है हेल्दी भी होता है तो आप लोग अपने घर पर इस वाई रेस्पी को जरूर बनाईएगा एक बार बनाने के बाद मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आप लोग के रेस्पी कि कि सहायता से अच्छे से पिखल जाएगा पैर जैसे कि हम ने आपको बता है कि राब होता था खान होता था घृट जो होता था होड़ा सा सौन गिर। हमने पिस के रखा था वो हम इसमें एठ करेंगे उसके सासा था हम इसमें चीणी पर हैड़ करेंगे चीणे optional है लेकिन मैं बूरा आजड ०ूड़ा आ होंगे जो चीनी होता है ना चीनी का पहले चासनी बनाया जाता है फिर उस चासनी को उसको मतलब बिल्कुल टाइट किया जाता है फिर उसको थोड़ा सा जमा दिया जाता है उसके बाद से उसको तोड़ा जाता है पीसा जाता है तब यह बूरा रेडी होता है तो यह बूरा भी बहुत जादे हेल्दी हो इस बात का आपको ध्यान रखना है और इसमें अच्छे से आपको ऐसे मैस्क मिक्स करना है वैसे सिर्फ गुड से भी आप बना सकते हैं आप सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं आप इसमें चाहें तो दोनों चीजे ना डाले आप मिसरी पीस कर डाल सकते हैं आप चाहें तो जो खजूर होता है वो भी आप पीसकर डाल सकते हैं तो इसको हमने चाव तरफ फैला दिया है अब उसके बाद से जो हमारा गुड़ है वो पिखल गया है तो हम इसको इस तरीके से इसके उपर डाल देंगे और डालने के बाद से हम इसको मिक्स करेंगे ये इसका टेस्ट तरीके से उन्हों ने बनाया था मैं आपके साथ वही आपको तरीका सेयर कर रही हूं आपके साथ ये तरीका मुझे बहुत इजी भी लगा और अच्छा भी लगा और बिल्कुल अलग सा लगा बिल्कुल नया लगा और खाने में इसका टेस्ट बहुत ज़्यादे अच्छा तो हमने का आप लोग के साथ सेयर क्यों ना किया जाए तो देखे ये वाला तरीका बहुत ज़्यादे अच्छा था और इसके बाद से आपको हांस से इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स करना है यह जो देशीगी हमने गुड में डाला था उसी की सहाथा से लड़ू बन जा था और लेकिन मुस्से खाया नहीं गया था पर बर अच्छा लग रहा था उसका टेस्ट बहुत ज़्यादे अच्छा लगता है क्योंकि यह टेडिशनल रेस्पी है हर जगा नहीं मिलती है आप इसे एक बार अपने घर में बना कर ट्राइ जरूर करिएगा तो देखे हमने लड्डू बनाने स्टार्ट कर दिया है इन लड्डू को बनाने के लिए आपको हाथ बहुत टाइट करना है इसको हलके हाथों से नहीं बनाना है क्योंकि यह थोड़ा सा जितने दाने हैं उन सभी दानों को आपको आपस में चिपकाना होता है तो हाथ को थोड़ा सा टाइ है आपने अपना तरीका भी अगर आप लोग सेयरर हो confident मुझे कर सकते हैं और लोग ने यस तरीके दिदों खाये हैं अगर खाये हैं तो भी ज़रूर बताईएं चली चलते हैं मिलते हैं आप सबीए लोगों से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर अपना ख्याल लखिएगा थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो और बहुत-बहुत धन्यवाद आप सब